Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का लास्ट चैप्टर का लास्ट लेक्चर premenstrual syndrome. ठीक है, तो womens health के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, दो लेक्चर हम लोग पढ़ चुके हैं इसके, ठीक है ना। premenstrual syndrome <laughs> यानी कि तुम लोगों ने देखा होगा, जिसको हम लोग जानते हो कि फीमेल्स में मूड स्विंग्स होते हैं, पीरियड्स होने वाले होते हैं तो चिड़चिड़ापन आ जाता है, ठीक है ना, गुस्सा आता है। तो यही सब चीज़ें आज हम पढ़ने वाले हैं। जिन लोगों को नहीं पता वो समझ ले, जो लोग गुजर रहे हैं इस चीज़ से जानते हैं तो उनको और अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो बात करें अगर हम लोग यहाँ पर premenstrual यानी कि मेंस्ट्रुअल से होने वाले पहले के प्रॉब्लम या सिंड्रोम्स, तो डेफिनेशन की बात करें तो PMS, premenstrual syndrome, PMS is a combination of physical and emotional symptoms. Pain भी होता है और इमोशनली भी फीमेल्स डिस्टर्ब हो जाती हैं। That many women get after ovulation. ज्यादातर वुमेन्स में क्या होता है, जब ओव्यूलेशन हो जाता है यानी कि एग बाहर निकल आता है, किससे, फॉलिकल से, ओवरी से, उसके बाद ये प्रॉब्लम स्टार्ट होती है and before the start of their menstrual period. ठीक है, after ovulation and before the start of their menstrual period. Researchers think, जो रिसर्चर्स हैं वो क्या सोचते हैं, that PMS happens in the days after ovulation because ovulation के बाद ये होता है। क्यों? Estrogen and progesterone levels begins falling dramatically if you are not pregnant. अगर प्रेगनेंसी नहीं होती है तो कॉर्पस ल्यूटियम टूट जाता है, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल गिरने लगता है, वो जो हार्मोन का लेवल नीचे गिरता है, जिसकी वजह से क्या है, केमिकल लोचा होता है दिमाग में और फीमेल्स के साथ ये प्रॉब्लम होती है। कुछ लोग समझ नहीं पाते, कुछ लोग मेल्स कहते हैं कि अरे ये हो रहा है वो हो रहा है, जो लोग कपल्स में रह रहे हैं या चीज़ें हैं करके, कुछ लोगों को समझ में नहीं आती कि कब अचानक से चिड़चिड़ापन हो जाता है, लड़कियां बातें नहीं समझती, ऐसा नहीं होता है। ये है साइंटिफिकली प्रूफ है कि पीरियड्स के दौरान ये हार्मोन्स के चेंजेस की वजह से जो लड़कियां हैं वो थोड़ा सा इमोशनली डिस्टर्ब हो जाती हैं। ठीक है, तो है क्या यहाँ पर, तो क्या हो रहा है, उसका मेन रीजन क्या है, आपका जो ये ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का लेवल क्या है, डाउन हो जा रहा है, कॉर्पस ल्यूटियम टूट चुका है, ठीक है, लेवल्स बिगिंस फॉलिंग ड्रामेटिकली, मतलब बहुत ज्यादा। If you are not pregnant, PMS symptoms go away within a few days after women's period start. ठीक है, एज हार्मोन लेवल जब periods after women's periods starts. अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, ओके, अब क्या रहा है, पीरियड जब स्टार्ट हुआ उसके कुछ दिनों के बाद, सात आठ दस दिन के बाद क्या होता है, वुमेन्स वापस से नॉर्मल होती है। क्यों? वापस से लेयर बनना स्टार्ट होती है, वापस से हार्मोन लेवल राइज करना स्टार्ट करता है। तो बात समझ में आ रही है। तो मेन यहां पर खेल किसका है, हार्मोन्स का। Some women get their periods without any signs of PMS, कुछ लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, यस, और ओनली वेरी माइल्ड सिम्टम्स या बहुत ही कम लक्षण दिखाई पड़ते हैं। For others PMS symptoms may be so severe that it makes it hard to everyday activity like go to work और स्कूल। यही वजह है बच्चों, एक बात समझो, जो लोग बड़े हैं वो लोग भी समझे, जो लोग छोटे हैं वो लोग भी समझे। फीमेल्स का मैटर है, सबके साथ एक जैसी कंडीशन नहीं है। कुछ लोग कंपेयर कर देते हैं कि वो भी तो लड़की है, कई बार माँ बाप कंपेयर करते हैं, कई बार हस्बैंड कंपेयर करते हैं, ठीक है, कि अगला इंसान भी तो दूसरी फीमेल से कंपेयर कर देंगे, या आपके जो कलीग्स हैं या बॉस हैं वो कलीग को कर देते हैं कि लो दूसरी फीमेल भी तो उसे तो कोई दिक्कत नहीं, तुम्हें बहुत ज़्यादा दिक्कत है। तो यस, किसी को दिक्कत बहुत ज़्यादा होती है, किसी को दिक्कत ना के बराबर होती है। तो कंपैरिजन ना करें जो लोग करते हैं, और इवन जो फीमेल्स जिनको ये बात नहीं पता वो लोग समझें, ये ना सोचे कि मेरी कलीग है उसको बिल्कुल पेन नहीं होता, मुझे ही पेन क्यों होता है, या इस तरह की कोई सिचुएशन नहीं है, साइंटिफिक है, बॉडी का बनावट है ये, ठीक है ना। तो ये समझना जरूरी है कि यहाँ से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, झगड़े होते हैं लोगों में कई बार, ठीक है, फैमिलीज में। तो इसीलिए इन चीजों को समझना जरूरी है। आप लोग समझें, फार्मासिस्ट हैं, और लोगों को अपने आसपास समझाएं, माँ बाप, छोटे भाई बहनों को, या अपने भैया भाभी वगैरह हैं, ठीक है ना। ये सब चीजें लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए होती हैं। Yes, this is a work of pharmacist. आगे आते हैं, सीवियर PMS symptoms may be sign of premenstrual dysphoric disorder, ठीक है ना। जब PMS बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो जाता है तो वो एक अलग सिचुएशन रूप ले लेती है, जिसे हम डिस्फोरिक डिसऑर्डर, डिस्फोरिक मतलब फोरिया, एक अजीब सा पागलपन होता है करके, ठीक है ना। फिर वो लोगों के समझ से बाहर होता है कि ये लेडी या लड़की ऐसा कर क्यों रही है। हार्मोन्स बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। PMS goes away when you no longer get a period. अगर पीरियड्स आपको नहीं हो रहे हैं, प्रेगनेंसी हो गई या मेनोपॉज हो गया, अब तो hormone level up and down होगा ही नहीं, तो PMS के सिम्टम्स में चले जाते हैं, सच एज आफ्टर मेनोपॉज, यानी कि 45 की एज के बाद जब मेनोपॉज हो जाता है, पीरियड्स आपको होंगे ही नहीं, होना बंद हो गए, तो वो लेवल से अप एंड डाउन होना बंद हो जाता है। एटेलॉजी, तो अगेन वही है, exactly what causes premenstrual syndrome is unknown, exactly तो नहीं पता, लेकिन रिसर्च की गई तो उसमें हार्मोन कारण निकला, क्योंकि हार्मोन अप एंड डाउन हुआ तो उसको उससे लिंक कर दिया गया है। But several factor may contribute to the condition, कई सारे फैक्टर भी हो सकते हैं। पहला, cyclic changes in hormones, hormone में चेंज हमने देख ही लिया। Sign and symptoms of premature symptom, uh, symptoms change with hormonal fluctuation and disappear with pregnancy and menopause. तो यहां पर ये रिसर्च करके पाया गया कि हार्मोन्स का लेवल जब अप एंड डाउन होता है तो ये सिम्टम्स भी दिखने उसी हिसाब से कम ज्यादा होते हैं, और प्रेगनेंसी जब हो जाती है या मीनोपॉज हो जाए, यानी कि हार्मोन्स का लेवल कम ज्यादा होना बंद हो जाए, तो वैसे ही क्योंकि प्रेगनेंसी में सॉरी प्रोजेस्टेरोन लेवल बढ़ा हुआ ही रहता है, तो जैसी प्रेगनेंसी हुई या मीनोपॉज हुआ ये प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। Chemical changes in the brain, fluctuation of serotonin जो कि ब्रेन में पाया जाता है, आप तो जानते होंगे अच्छे से, पहचान गए होंगे सीरोटोनिन को। अब ब्रेन केमिकल जो कि न्यूरोट्रांसमीटर है, that thought to play a crucial role, माना जाता है कि ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इन मूड स्टेट्स में करता है, ये ऑब्वियसली बात है, पढ़ चुके हम लोग। कुड ट्रिगर PMS सिम्टम्स, <coughs> ये PMS के सिम्टम्स को <coughs> सॉरी, ट्रिगर कर सकता है, स्टार्ट कर सकता है। Insufficient amount of serotonin may contribute to premenstrual depression. अगर सीरोटोनिन का अमाउंट प्रॉपर नहीं है ब्रेन में तो डिप्रेशन आ सकता है premenstrual, as well as to fatigue, थकान आएगी, food car craving and sleep problem, भूख लगेगी बहुत ज्यादा और सोने की दिक्कत रहेगी, depression. Some womens with severe premenstrual syndrome have undiagnosed depression. कुछ वुमेन्स ऐसी हैं जिनको कि pms होता है, उनको डिप्रेशन भी होता है। डिप्रेशन होगा तो सीरोटोनिन का लेवल डाउन कर जाएगा। Though depression alone does not cause all the, all of the symptoms. Yes, ये ट्रू है कि डिप्रेशन अकेला सारे सिम्टम्स क्रिएट नहीं करता, बट बहुत सारे चीजों में ये भी एक कारण है। ठीक है, तो चीजें हमें समझनी है सारी एटियोलॉजी में। पैथोजेनेसिस की बात करें अगर हम लोग, तो इट्स पैथोजेनेसिस इज कॉम्प्लेक्स, काफी कॉम्प्लेक्स है, कैसे होता है एग्जैक्टली तो नहीं पता, दिक्कत देता है। Not fully understood and there are several theories trying to explain the origin of pathological condition. बहुत सारी थ्योरी है, एक थ्योरी हम यहाँ पर लेके आए हैं। According to the neuro endocrine theory, यानी कि नर्व्स और हार्मोन, न्यूरॉन्स की और हार्मोन्स, यानी कि जो ब्रेन का केमिकल लोचा सीरोटोनिन और हार्मोन की थ्योरी की बात करें अगर हम लोग, यानी कि दोनों कंबाइंड हो गया, ठीक है। In the central nervous system of a women with PMS, जो pms वुमेन होती है, जिनको प्रॉब्लम होती है, उनका जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, there are fluctuation in level of such significant neurotransmitter as serotonin and gamma aminobutyric acid. ठीक है, तो उनका जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है सीरोटोनिन और गाबा, इनमें बहुत जबरदस्त फ्लक्चुएशंस आते हैं, which affect the course of peripheral neuroendocrine process, जो कि पूरे जो पेरिफेरल न्यूरोएंडोक्राइन प्रोसेस है उसको क्या करती हैं, अफेक्ट करती हैं। इन एडिशन, इसके अलावा, यानी कि एक क्या हो गया, न्यूरोट्रांसमीटर कारण हो गया, oestrogen and progesterone shift as well as abuse. इसके अलावा जो हार्मोन्स का लेवल है ईस्ट्रोजन का और प्रोजेस्टेरोन का, उनमें जो शिफ्टिंग होती है कम ज्यादा होती है, या abuse experience by women in her childhood, या एब्यूज है ना, शोषण हो जाता है कई बार महिलाओं का, बचपन में हो जाता है, ठीक है, छोटी एज पे हो जाता है, जो उनके दिमाग में काफी बुरा असर डालती है, वो जो थिंकिंग होती है, हार्मोन्स चेंज करते हैं, ठीक है, उसकी वजह से ये न्यूरोट्रांसमीटर में चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो जिनके साथ अगर एब्यूज हुआ है उनके साथ ये प्रॉब्लम थोड़ी और ज्यादा रहती है, ठीक है, उनके साथ रिस्क थोड़ा सा ज्यादा होता है। क्लियर होगी बातें। Recently much attention has been paid to such potential pathogenic factor as magnesium, calcium deficiency which may affect the mood and increase appetite. अब ये भी सोचा जा रहा है कि मैग्नीशियम और कैल्शियम डेफिशिएंसी भी इसको असर डालती हैं। तो पैथोजेनेसिस तो एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन जो थ्योरी है अब तक की लेटेस्ट उसके हिसाब से यही इसकी पैथोजेनेसिस है कि इसकी वजह से ये क्रिएट हो रही है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो आपको क्या-क्या देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। Emotional and behavioural sign symptoms, tension, लड़कियां परेशान हो जाती हैं पीरियड से जस्ट पहले या पीरियड के दौरान, ठीक है। जो लोग हस्बैंड वाइफ हैं, जो लोग कपल्स हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, बच के रहें, ठीक है। लड़कियों को समझने की कोशिश करें, सीधी सी बात ये है, ठीक है। उनको टेंशन हो सकती है, एंजाइटी, अपने आप एंजाइटी आ जाती है, बिना वजह आ जाती है, यस, तो आपको समझना पड़ेगा, ये नहीं कि तुम भाव मार रही हो, तुम भाव खा रहे हो, है ना। जब रिलेशनशिप है, आप हस्बैंड वाइफ हैं, तो चीजों को समझें। डिप्रेशन हो सकता है, क्राइंग स्पेल्स, रोने जैसी स्थिति आ जाती है, मूड स्विंग्स होंगे, कभी अचानक से खुशी है, कभी कुछ और हो रहा है, एपेटाइट, भूख भूख लगना कम ज्यादा हो सकती है, बल्कि बढ़ जाती है, ट्रबल फॉलिंग इंसोमनिया हो जाएगा, नींद नहीं आएगी, है ना, trouble falling asleep, social withdrawal, लोगों से मिलने का मन नहीं करेगा, है ना, पुअर कंसंट्रेशन या चेंज इन लिबिडो, या सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं करने का मन नहीं करता है, पुअर कंसंट्रेशन, सोशल विड्रॉल। कई बार होता है कि हम लोग बोलते हैं चलो घूमने चलें, चलो मिलने चलें, मना कर दिया जाता है, ठीक है। नॉर्मली जो फीमेल्स घूमना फिरना पसंद करती है, कुछ इन टाइम से मना कर देती हैं, क्योंकि उनका होता है, चेंजेस आते हैं इमोशनल। फिजिकल चेंजेस क्या क्या आएंगे समझ लें सब लोग। जॉइंट और मसल्स पेन, है ना, कुछ लोग जो कहते हैं कि आ, होता है घरों में, कहते हैं कि आ, होता है ना, चलता है कि बहू है तो ड्रामा कर रही हैं, कुछ जगह सच है, कुछ जगह सच नहीं भी है, उसका कारण ये है, ठीक है। <laughs> तो बुरा ना मानना कोई भी, रियलिटी ये है कि इसकी वजह से पेन होता है, ठीक है। क्या क्या है, जॉइंट और मसल्स पेन होगा, सर में दर्द होगा, थकान ज्यादा आएगी, उतना काम नहीं हो पाएगा उन छह सात दिनों में जितना काम रोज कर लेती है फीमेल। वेट गेन होगा, एब्डोमिनल ब्लोटिंग, पेट फूल सकता है, ब्रेस्ट टेंडरनेस हो जाएगी, ठीक है ना, एक्ने आ जाएंगे चेहरे पर, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया हो सकता है, अल्कोहल इंटॉलरेंस, दारू वगैरह ना पिए, ठीक है। तो ये सारे साइन और सिम्टम्स हैं, सबको समझने हैं। Non pharmacological management, beating a healthy and balanced diet, अरे बीटिंग यहाँ पे ईटिंग होना चाहिए, beating, eating a healthy and balanced diet, rest and sleep, healthy diet खाएं, सोएं प्रॉपर, एक्सरसाइज करें, consult the doctor if symptom persist, अगर उसके बाद भी रिलैक्स नहीं हो पा रहा है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें। दारू वगैरह कैफीन वगैरह ना लें लड़कियां। अवॉइड स्ट्रेसफुल सिचुएशन, अगर तुम्हें लगता है कि आगे कोई काम करूंगी या कहीं जाऊंगी तो वहां पे मेरे को स्ट्रेस हो सकता है, वो काम ना करें। Use an antipyretic if there is fever, बुखार वगैरह आ रहा है तो एंटीपायरेटिक मेडिसिन ले सकती हैं। Talk to your friends and colleague, कोशिश करें अपने दोस्तों से जो आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं उनसे आप बात करें, और एडवाइस, कृपया करके इनको एडवाइस ना दें, ठीक है। नॉन फार्माकोलॉजिकल मेडिकल मैनेजमेंट है, एडवाइस इस समय इनको पसंद नहीं आती है। क्लियर है? देखो सब साइंटिफिक है ये। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें तो दवाइयां देख लो कौन कौन सी लिखनी है। Flux, fluoxetine, fluoxetine and S S R I, selective serotonin reuptake inhibitor, given daily on symptom days and dampen irritability and mood changes in the majority of women. ठीक है, तो कह रहा है जो फ्लक्सोटीन है या दूसरा कोई एसएसआरआई है, given daily on symptom days, ये डैम्पन, डैम्पन मतलब कम कर देता है, इरिटेबिलिटी चिड़चिड़ेपन को कम करेगा एंड मूड चेंज को कम करता है कि मूड चेंज ज्यादा नहीं होंगे। तो एक दवा ये याद हो गई। दूसरे आगे आते हैं, severe premenstrual syndrome required suppression of ovulation. अगर बहुत ज्यादा है तो हम ओव्यूलेशन को होने से रोकेंगे by combined oestrogen progesterone treatment given cyclically, ठीक है ना। ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन टैबलेट यानी कि सप्रेशन ऑफ ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन को होने नहीं देंगे, उसे सप्रेस कर देंगे। ओवेरियन सप्रेशन विद जीएनआरएच, अगर ये वाला वर्क नहीं करेगा, ठीक है ना, ये ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन वाला कॉम्बिनेशन काम नहीं कर रहा है, फिर हम लोग GnRH gonadotropin hormone releasing hormone, ठीक है ना, जो आगे जाके इन्हीं सब चीजों को कंट्रोल करता है, agonist may be required in non responsive above case. Above मतलब ये वाला केस अगर काम नहीं कर रहा है ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन वाला, तो हम जीएनआरएच, ठीक है ना, एगोनिस्ट जो इसको सपोर्ट करता है, इसकी हेल्प लेंगे, ऐसी मेडिसिन की हेल्प लेंगे जो जीएनआरएच को सपोर्ट करेगा। Then progestins are added to oestrogen when it is used for severe dysmenorrhoea, ठीक है, प्रोजेस्टिन को हम ऐड कर देते हैं ईस्ट्रोजन के साथ अगर बहुत ज्यादा सीवियर डिस्मेनोरिया होता है। तो बेटा फिर कह रहा हूं मैं ये चीज, अब जीएनआरएच, ठीक है, या तुम्हारे पास एगोनिस्ट है, ये सारे टर्म्स हमारे क्या है पुराने पड़े हुए हैं। जीएनआरएच ये अगेन हमारा जब हम लोगों ने स्पर्मेटोजेनेसिस वगैरह पढ़ा था एचएपी में, वहां पे हम लोगों ने इसको डिटेल में देखा था। तो तुम्हें एक, दो और ये तीन, ये जीएनआरएच, ये जीएनआरएच, ठीक है, ये इनको याद कर लोगे और तीन मेडिसिन काफी हैं बताने के लिए, ठीक है, बात समझ में आ रही है। और ये लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है और हमारा चैप्टर भी खत्म हो जाता है। तो करना क्या है, पढ़ना है ढेर सारा, रिवीजन करना है ढेर सारा, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कोई प्रॉब्लम आ रही है मुझे कॉल करें डायरेक्ट, इस ऐप की हेल्प लें, बहुत हेल्पफुल है बच्चों के लिए ये, ठीक है ना। सारी फैसिलिटीज आपको यहाँ पे मिल दी जा रही है, आप बहुत ईजिली घर बैठ करके रोज अगर दो से तीन घंटे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो बहुत ईजिली आप अच्छे अंकों से, अच्छे मार्क्स से पास हो जाएंगे, ठीक है ना। कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल करें और सबसे जरूरी बात, रिवाइज करते रहें, पढ़ते रहें। All the best.